Welcome to mobile unlock hub. आज मैं इस वीडियो में samsung finance plus lock यानी KG lock परमानेंटली remove करने का तरीका बताऊंगा, इसलिए मैं यूज़ करूंगा अनलॉक टूल्स। तो अनलॉक टूल्स में जाना होगा, उसके बाद सैमसंग टैब पे क्लिक करके आपको डिवाइस सिलेक्ट कर लेना है। मेरे पास आया है ए जीरो थ्री, तो मैं ए जीरो थ्री सिलेक्ट कर लिया। उसके बाद B ROM E D L tab पे जाना होगा और B ROM K G off select कर लेना है और जस्ट क्लिक कर देना है के जी ऑफ पर। और उसके बाद फ़ोन पे चला जाना है और तो फ़ोन पे मैं चला जाता हूँ और देख देख सकता है ये मेरा फ़ोन है और इसमें samsung finance plus lock लगा हुआ है। तो इसको करना है क्या है, जस्ट सिंपली पावर ऑफ कर लेना है फ़ोन को और पावर ऑफ करके जस्ट फ़ोन को लेना है बीरो मोड में। बीरो मोड में लेने के लिए वॉल्यूम प्लस माइनस दबा के जस्ट सिंपली डाटा केबल को कनेक्ट कर लेना है। तो ये फ़ोन बीरो मोड में चला जाएगा। आ, तो देख सकते हैं ये बीरो मोड में जा रहा है, कुछ टाइम लगेगा। और तो देख सकते हैं एक एरर आया है, आ, ये एरर आया है, लीव यूएसबी का कुछ एरर आया है। ऐसे एरर आपका पीसी में आएगा तो इसको कैसे फिक्स करना है मैं पहले बता दूंगा। और सर्च में जाना होगा और सर्च कर लेना है आ, जो फिल्टर लीव यूएसबी का फ़िल्टर है उसको सिलेक्ट कर लेना है और ओपन करके जस्ट इंस्टॉल डिवाइस फिल्टर पर नेक्स्ट कर देना है और मीडियाटेक यूएसबी पोर्ट जो आता है उसको इंस्टॉल कर लेना है। मेरा पीसी में इंस्टॉल नहीं है इसलिए ऐसा एरर आया है, तो आपका पीसी में नहीं है तो इंस्टॉल कर लीजिए। और उसके बाद फ़ोन को रिबूट कर लीजिए और रिबूट करने के बाद फिर भी फ़ोन को बीरो मोड में लेना पड़ेगा। बीरो मोड में लेने के लिए volume plus minus and power key एक साथ दबा के यूएसबी डाटा केबल कनेक्ट कर लीजिए। और जब भी ये फ़ोन ऑफ होगा तो उसी टाइम आपको वॉल्यूम प्लस माइनस दबा के रहना है और जो पावर के बटन है उसको छोड़ देना है, तो फ़ोन चला जाएगा बीरो मोड में। तो वेट कर लेता हूँ और देख सकते हैं बीरो मोड में चलाएगा, लेकिन ये फेल्ड हुआ। फर्स्ट टाइम फेल्ड होता है क्योंकि सैमसंग जो एमटीके का डिवाइस होता है उसमें फोर्सफुली बीरो मोड में लेना पड़ता है, फर्स्ट टाइम नहीं जाता है तो दूसरा बार उसको ट्राई करना पड़ता है तो वो चला जाता है और successfully F R P factory reset और के जी लॉक जो है वो बाईपास हो जाता है। देख सकते हैं ये मेरा प्रोसेस कंप्लीट हो गया है और के जी लॉक भी आपको बाईपास हो गया। अभी फ़ोन रिबूट होगा और रिबूट नहीं होगा तो वॉल्यूम प्लस माइनस दबा के फ़ोन को रिबूट कर लीजिए। और जो मेथड मैं आज ये बताया इसमें आपको के जी लॉक बाईपास हो जाएगा, लेकिन परमानेंटली बाईपास नहीं होगा। परमानेंटली बाईपास करने के लिए दूसरा ट्रिक मैं बताऊंगा, वीडियो को लास्ट तक देखिए और देख लीजिए कैसे करना है ये परमानेंटली बाईपास। आ, तो फ़ोन रिबूट हो रहा है और ये जो मेथड बताया है ये सेम मेथड से आप सैमसंग का मीडियाटेक का जो डिवाइसेस है उसमें के जी लॉक यानी फाइनेंस लॉक बाईपास कर सकता है। और जो क्वालकॉम का डिवाइस आता है उसको बाईपास करने के लिए जस्ट सिंपली फ़ोन को ईडीएल मोड में लेना होगा और जो E D L K G off option है उसको सिलेक्ट करना होगा, तो ये फ़ोन आपका बाईपास हो जाएगा। और लास्ट में जो जो मैं ट्रिक बताऊंगा वो ट्रिक यूज़ करके परमानेंटली बाईपास कर लीजिए, तो ये के जी ऑफ बार बार नहीं आएगा।
तो फ्रेंड देख सकते हैं मेरा फ़ोन ये बाईपास हो गया है केजी लॉक, लेकिन जो samsung finance का ऐप्स है वो भी है और नोटिफिकेशन भी है। तो इसको हटाने के लिए आपको फ़ोन को फैक्ट्री सेट कर लेना है। तो फैक्ट्री सेट करने के लिए ये फ़ोन को भी रोम मोड में लेना पड़ेगा और जो फैक्ट्री सेट जो ऑप्शन है उसको क्लिक करना पड़ेगा। तो मैं क्लिक कर दिया है। फर्स्ट टाइम में नहीं होगा, दूसरे टाइम पे फिर भी क्लिक करना पड़ेगा। तो फोर्सफुली ये भी रोम मोड में चला जाएगा और फैक्ट्री सेट का प्रोसेस स्टार्ट हो जाएगा। तो देख सकते हैं मेरा फ़ोन फैक्ट्री सेट हो गया। तो अभी रिबूट होगा।
रिबूट होने के बाद ये जो रिकवरी मोड चला आएगा। तो रिकवरी मोड में आपको जस्ट सिंपली करना क्या है, फैक्ट्री सेट कर लेना है। फैक्ट्री सेट सेलेक्ट करके पावर बटन सेलेक्ट करके आपको फैक्ट्री सेट कर लेना है। और उसके बाद जब भी रिबूट होगा तो उसमें जो सैमसंग का जो ऐप्स था, samsung finance plus apps और जो नोटिफिकेशन था लॉक का, वो भी चला जाएगा। परमानेंटली ये बाईपास हो जाएगा, कभी भी ये फाइनेंस प्लस नहीं आएगा। तो देखते हैं ये फाइनेंस प्लस जाता है या नहीं। तो मैं स्किप कर दिया और फास्ट फॉरवर्ड कर दिया। ये सेटअप आप सेटअप कर लीजिए और सेटअप करने के बाद देख लीजिए इसमें के जी लॉक है या नहीं। तो इसको मैं कर लेता हूँ सेटअप। सैमसंग मोबाइल में जिसमें एक्साइनो चिपसेट लगा हुआ है वो ये मेथड से बाईपास नहीं होगा। उस फ़ोन को बाईपास करने के लिए आपको बूटलोडर अनलॉक करना पड़ेगा। और बूटलोडर कैसे अनलॉक करना है और कैसे ये बाईपास करना है मैं बाद में बताऊंगा। तो चैनल पे बना रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल बटन को क्लिक कर लीजिए। तो मेरा फ़ोन देख सकता है पूरी पूरी तरह से रिबूट हो गया और ओपन हो गया। और इसमें मैं दिखा देता हूँ, ये देख सकता है मैं इसमें कोई भी ऐप्स नहीं है। सैमसंग का जो फाइनेंस प्लस ऐप्स था वो भी नहीं है। और ऊपर से मैं देख लेता हूँ इसमें जो नोटिफिकेशन आ रहा था वो आ रहा, आ रहा है या नहीं। आ, तो देख सकता है इसमें नोटिफिकेशन भी नहीं आ रहा है। इसका मतलब सक्सेसफुली बाईपास हुआ और परमानेंटली बाईपास हुआ। Thank you for watching my video.